क्या हो रहा है रोहन जी यह तो कॉंग्रेस वाले शिवसेना वाले कह रहे हैं कि बीजेपी है यहां पर तो लेकिन बीजेपी का इसी में फायदा है ना कि वो सत्ता में बने रहें वरना आरज़ेडी के साथ नितिश बाबू चले जाएंगे देखे अंजना जी ऐसा कोई सरगा नहीं जिसको बीजेपी ने ठगाना हो जनता हो विरोधी हो या सहयोगी हो बीजेपी की एक ही निति है के तोड़ो और राजकर जनता को अपनी नितियों से प्रताडित करते हैंसे और सहयोगीयों में कहीने कही शिंदे डूंढ़कर उनको देखिए अंजना जी एक जब आप सहयोगी किसी को बनाते हैं एक धर्म होता है को एक्जिस्टन्स का मतलब सहास्तित्व का भाजपा का आप इतियास देख लीजिए 2014 में उन्होंने एंडिये बनाया था जब करीब 24 पार्टिया उनके साथ थी एक-एक करके मैं नाम लूँग पर एक ऐसी पार्टि-जेडियो जैसी पार्टि के जहां बीजएपी उनके साथ सवर्तन में हैं उनके प्रदेश प्रेसिडेंट रसीपी सिंग उनको मंत्री बनाय दिया जाता है वो भी कंसल्टेशन के बिना जेडियो के साथ में यह से बीजएपी कर सकती है जो छेड़न लेते हैं और जिस प्रकार की राजनीति हमने देखी जो महाराष्टर में है या जो भी पूरे देश में बाजब आपनी सत्ता की लालसा के लिए कर रही पूरे देश के लोगतंत्र के लिए खतरनाक है अंजनारी सत्ता में रहना हर पार्टी का अधिकार है और उसमें कुछ कि अधिके मुझे लगता है कि हमें वाले दिनों में देश की राजनीति में सैयोगी डल होंगे या जनता होगी या विरोधी होंगे सब बीजेपी के चेहरा समझ चुके हैं जब बिजेपी पर भरोसा के लिए किसी भी हद तक जा सकते है अजया लोग जी ये बीजेपी के सभी नितीश कुमार के सकते कहीं कोई आज सक कोई कंद्धें को vision नहीं तो अकुनित्य मुइने पहले ही समर्षन बिड्रॉप करते हैंmän यह प्रधान मंतरी पद का गोला जो दिमाग में घुसा दिया है लोगों ने प्रधान मंतरी पद के लिए प्रधान मंतरी पद के लिए बिमारी जिसको घुस्ती है न तो वह तरणाश करवा कहीं घुस्ती है कि उप्रधान मंतरी के उमीद्वार बन जाएंगे विपक्ष की तरफ से क्या यही सब लालच है कि अती महत्व कांख्षी नितीश कुमार को एक बार फिर से दिख रहा है कि वो प्रधान मंतरी का सपना पूरा कर सकते हैं अधरनीय नितीश कुमार जी को किसी से कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए और अलोग जी का मैं कहना चाहता हूँ कुछ समय पहले तक वो जनता देल उनाइटेड में ही थे और अधरनीय नितीश कुमार जी की परसंसा ही करते थे इसलिए ऐसे शब्दों का चयन करना विनास नास इसे शब्दों का चयन करना और अच्छे पढ़े लिखे ही हो बिवक्ति हैं सब्द कोस उनके पास अच्छे खासे भंडार हैं सब्द कोस के तो ऐसे शब्दों से बचना चाहिए मुझे लगता है कि मैं क्या बोला कि अभी कयास लगाना कतेई उचित नहीं है अभी सरकार चल रही है कल जहां विधान मंडल की बैठक है जहां बहुत सारे इश्यूस पर जैसे डिसकेशन होने हैं आगे क्या होगा तो आपको पता चलेगा लेकिन मैं अभी अधिकरित नहीं ह सकता हूं कि NDA की सरकार चल रही है जिसके मुखिया आजर्दी नितिस कुमार जी है और बाकि जिल्लों को जो कोना है जो कयास लगाना है लगाते रहे हैं आप कयास मत लगाईए मैं आप से प्रश्न पूछती है आप हाना में उसका जवाब दीजे जनता समझ जाएगी लेक मुझे नहीं पता है चैनलों के माध्यम से और सुत्रों के माध्यम से आप लोग के चैनल पे ही चला लेकिन ऐसा कोई authentic information नहीं है अगला सवाल क्या नितिश कुमार की तेज़स्वी आदव से बातचीत हुई है देखे आदर्निय नितिश कुमार जी तेज़स्वी आदव से क्यू बातचीत करेंगे और जहां तक बात है रमजान के टाइम में निश्चीतरुप से वो भी आये थे जनता दिल उनेटर के कार्जकरम में आदर्निय मुखमंत्री जी भी गये थे अब उस पे भी लोग कयास लगा रहे थे तोई सुभाविक है कि रमजान का पवित्र महिना है और पहले भी दूसरे के यहां लोग आया जाय करते थे अब उस पे कयास जिनलों को लगाना है लगावे और जहां तक बात है इन दोनों की बातचीत के तो विप्रक्ष के नेता है और एक मुखमंत्री है दोनों के बीच अगर बातचीत होती भी होगी कर अगला सवाल विधायक दल की बैठक में क्या नितीश कुमार इन डीय में बीजेपी के गटीशन लेने के लिए विधायकों को कहेंगे जहां तक मुझे जानकारी है बहुत सारे internal issues है जहां विधान मंडल में जितने भी सदस हैं विधायक हैं विधान परशद हैं सांसद हैं सब के साथ जैसे साजा मीटिंग होगी और उन लोगों से discussion होगा आगे क्या decision लेने वाले हैं क्या होगा आगे केरा निती क्या होगी वो मुझे नहीं पता और मैं उसके लिए अधिकरित नहीं हूँ नितीश कुमार नाराज हैं बीजेपी से देखे कुछ मुद्धे तो definitely कुछ मुद्धे ऐसे हैं जिसको लेकर हमारी विचारधारा कुछ अलग है वीजेपी की विचारधारा कुछ अलग है तो मैं नराजगी नहीं कर सकता हूँ कि दो डिफरेंट दल है दो डिफरेंट पार्टी है तो सुहाविक है दोनों की विचारधारा तो एक जैसा हो नहीं सकता है लेकिन ऐसी नराजगी मुझे नहीं ऐसा परतित होता रही